हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप सभी लोगों का आप सभी के अपने channel supporting आप Pharmacy में। तो दोस्तों, जैसा कि आप लोग जान रहे हैं, हम लोगों ने बी Pharmacy सिक्स सेमेस्टर वालों का Herbal drug technology start कर दिए हैं और Herbal drug technology में हम लोगों ने यूनिट फर्स्ट तीन चैप्टर हैं, herb as raw material, biodynamic agriculture, Indian system of medicine. ये यूनिट फर्स्ट टोटल हम लोगों ने पढ़ के अच्छे तरीके से आसान लैंग्वेज में टोटल कंप्लीट कर लिया है। और आज के लेक्चर में हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं Herbal drug technology का यूनिट सेकंड। यूनिट सेकंड में भी हम लोग का तीन चैप्टर हैं, तीन पार्ट इसमें भी बनेंगे। न्यूट्रास्यूटिकल, न्यूट्रास्यूटिकल में सबसे पहले हम लोग देखेंगे general aspect, उसके बाद इसका देखेंगे study of following herb as health food, इसके बारे में अल्फा हो गया, चिंकोरी हो गई, जिंजर हो गई, ये सब के बारे में दूसरे लेक्चर में पढ़ेंगे। और तीसरे लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे herbal drug and herb food interaction. ठीक, तो आज के लेक्चर में ये जो जितना टिक लगाया हुआ है इतना आज के लेक्चर में हम लोग पढ़ के टोटल कंप्लीट कर देंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं न्यूट्रास्यूटिकल क्या होता है, क्या-क्या इसके बारे में होते हैं। तो देखिए न्यूट्रास्यूटिकल क्या होता है। न्यूट्रास्यूटिकल जो टर्म होता है दो वर्ड से मिलके बना हुआ है, एक होता है न्यूट्रा और दूसरा होता है स्यूटिकल। न्यूट्रा मीन्स होता है न्यूट्रिशन, न्यूट्रिशन जो मिलता है ये होता है न्यूट्रा का मतलब होता है न्यूट्रिशन, और सूटिकल्स मीन्स होता है फार्मास्यूटिकल। अब इसका मतलब क्या हुआ, न्यूट्रास्यूटिकल का मतलब क्या हुआ, न्यूट्रिशन फार्मास्यूटिकल। जो न्यूट्रिशन एंड मिनरल जो होते हैं उसको जब हम फार्मास्यूटिकल डोजेज का फॉर्म में उसको हम क्या कर देते हैं, फार्मास्यूटिकल डोजेज के फॉर्म में उसको कन्वर्ट करते हैं और किसी भी इंसान को खिला देते हैं, तो एक न्यू स्कोप डेवलप होता है। एक न्यू स्कोप क्या होता है, डेवलप होता है, जिसे हम लोग न्यूट्रास्यूटिकल कहते हैं। क्या कहते हैं, न्यूट्रास्यूटिकल। और न्यूट्रास्यूटिकल का टर्म इन्होंने ये दिया था, कौन दिए थे, doctor Stephen D Fleiss, USA के ये थे। उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में इन्होंने ही न्यूट्रास्यूटिकल का टर्म दिया था, यूएसए के ये थे। I hope आप लोग को इतना कंफर्म हो गया होगा कि न्यूट्रास्यूटिकल क्या होता है और इसे कौन से साइंटिस्ट ने दिया था, किस ईस्वी में दिया था, क्या क्या हुआ था, इसके बारे में क्या प्रोसेस है, क्या होता है न्यूट्रास्यूटिकल, इसके बारे में बता दिया हूँ। क्या होता है न्यूट्रास्यूटिकल, मतलब जो न्यूट्रिशन मिनरल होता है उसको जब हम फार्मास्यूटिकल डोजेज के फॉर्म में क्या कर देते हैं, कन्वर्ट कर देते हैं और किसी भी इंसान को खिला देते हैं, तो एक नया स्कोप डेवलप होता है, एक नया ब्रांच डेवलप होता है, जिसे हम लोग न्यूट्रास्यूटिकल कहते हैं। और न्यूट्रास्यूटिकल का टर्म सबसे पहले यूएसए के एक साइंटिस्ट थे D Stephen D Fleck, doctor Stephen D Fleck ने सबसे पहले उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में क्या किए थे, दिए थे। इतना कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया न्यूट्रास्यूटिकल के बारे में। अब वही चीज़ आप लोगों को लिखना है न्यूट्रास्यूटिकल में कि according to do The flag nutraceutical can be define as a food या फिर पार्ट ऑफ फूड, फूड का या फिर कोई पार्ट जो कि प्रोवाइड किया जाता है मेडिसिनल या फिर हेल्थ बेनिफिट के लिए, include to the prevention and treatment of a disease. ठीक, इतना पता चल गया। अब देखिए नेक्स्ट हेडिंग इसमें डालेंगे global market growth of nutraceutical. Global market में जो न्यूट्रास्यूटिकल का ग्रोथ है उसके बारे में पढ़ना है, क्या ग्रोथ है इसका। तो देखिए इसमें सबसे पहला पॉइंट लिखेंगे the prediction of growth of nutraceutical market is USD. USD का मतलब क्या होता है, यूनाइटेड स्टेट डॉलर 671.30 बिलियन बाई 2024 में। ठीक, most of developing country use global importance of nutraceutical disease like cancer, diabetes and insect problem. ये जो होता है ये बहुत सारे कंट्री में ये डेवलप हो गया है, जो कि कौन-कौन से बीमारी के लिए ये ज़्यादातर इम्पोर्टेंस होता है, यूज किया जाता है, जैसे कि cancer हो गया, Diabetes हो गया, उसके बाद हार्ट में कोई प्रॉब्लम है, ये सभी के लिए ये ज़्यादातर यूज किए जाते हैं, ये सभी के लिए ज़्यादातर इम्पोर्टेंस होते हैं। अभी हम लोग बताएंगे कि कौन-कौन से जगह पर इसका ज़्यादातर क्या है, डेवलप है न्यूट्रास्यूटिकल, मतलब किन किन जगहों पर ज़्यादा डेवलप है उसके बारे में अभी आगे बता रहा हूँ, लेकिन एक पॉइंट इसमें और जान लीजिए। Nutraceutical cures many disease due to improper life style, gradually increase health care expenses are also stimulating the demand for nitrogen. इतना पता चल गया। अब चलिए थोड़ा सा नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। Many developing country have opportunity for economic growth by using their herb and traditional medicine ना, ठीक। तो देखिए मैक्सिमो में जो मैक्सिको होता है वहाँ पर इतना ये डेवलप होते हैं 7.30%, ठीक। और ब्राज़ील में ये होते हैं 8.90% और साउथ अफ्रीका में ये 8% डेवलप होते हैं न्यूट्रास्यूटिकल। लेकिन इंडिया में सबसे ज़्यादा ये डेवलप होते हैं 12.30%, ठीक। तो देखिए यहाँ पे आप लोग को पता चल गया होगा कि कौन से कंट्री में सबसे ज़्यादा ये न्यूट्रास्यूटिकल डेवलप होते हैं, इतना कंफर्म हो गया होगा। देखिए सोर्स मैटर इंटेलिजेंस, इसमें एग्जांपल आप लिख सकते हैं market growth rate of the nutraceutical in developing country, कौन से कंट्री में ये मार्केट जो होता है न्यूट्रास्यूटिकल मार्केट होते हैं ज़्यादा डेवलप होते हैं। तो यहाँ पे अगर ये देखिए जीपैट का भी कभी-कभी क्वेश्चन बन जाता है कि न्यूट्रास्यूटिकल ग्रोथ कहाँ पर ज़्यादा डेवलप है, किस कंट्री में ज़्यादा डेवलप होते हैं। ऐसे चार पांच ऑप्शन, चार ऑप्शन दे देंगे, अगर आप लोग पढ़े रहेंगे तो पता चल जाएगा, ठीक। अब देखिए इसमें नेक्स्ट हेडिंग डालेंगे global companies dominating the nutraceutical market.
तो देखिए इसमें टॉप ग्लोबल कंपनीज कौन-कौन से हैं। कंपनी इसमें जो टॉप ग्लोबल के हैं वो जैसे हो गया पेप्सिको, किलोक्स हो गया, नेस्टिल हो गया, नेचर ऑफ बाउंड्री इंच हो गए, उसके बाद हर्बल लाइफ हो गए, एयरवे पोस्ट हेल्डिंग इंच हो गए, कोका कोला हो गए, सिल्क बॉक्स हो गया, सेंचुरी कंट्रीज न्यूट्रिशन हो गया, केसीएल न्यूट्रिशनल हो गए। ये सब जो है टॉप ग्लोबल कंपनीज हैं। ठीक, इतना पता चल गया। देखिए इसके बारे में थोड़ा सा इस तरीके से भी लिख सकते हैं। स्कोप इसका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्जामिनेशन में दो नंबर में पूछ लेता है। Write the scope of nutraceutical. Nutraceutical के कौन कौन से स्कोप हैं, तो स्कोप देखिए बहुत ही आसान तरीके से इसको लिख दिया हूँ, इसको एकदम आसान तरीके से ऐसे आप लोग बना लीजिएगा। अगर इसके बारे में और भी ज़्यादा लिखना चाहते हैं आप लोग तो एक पॉइंट यहाँ पे दिया गया है, एक पॉइंट ये लिख सकते हैं और एक पॉइंट यहाँ पे दिया गया है। देखिए तीन पॉइंट केवल स्कोप में लिखा हूँ और वो चार्ट जरूर आप लोग बना लीजिएगा। ठीक, देखिए nutraceutical are expected to deliver प्रोजमाई promising outcomes in the prevention and occurrence of various disease resulting due to improper lifestyle and food habitat. ठीक, उसके बाद एक पॉइंट इसमें और भी लिख सकते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट इसका जो होता है type of nutraceutical product available in the market, जो कौन से मोस्ट इंपॉर्टेंट पर जो होते हैं न्यूट्रास्यूटिकल जो प्रोडक्ट होते हैं कितने टाइप के अवेलेबल होते हैं मार्केट में, वो बताना है। अब देखिए ये भी इंपॉर्टेंट है, types of nutraceutical product available in market. Market में कितने टाइप के न्यूट्रास्यूटिकल प्रोडक्ट अवेलेबल हैं, तो देखिए the nutraceutical product is categorised into three type. तीन टाइप के प्रोडक्ट जो होते हैं वो अवेलेबल होते हैं मार्केट में। अब कौन कौन से तीन टाइप होते हैं, तो देखिए यहाँ पे एकदम फ्लो चार्ट बना हुआ है जिसको आसान तरीके से आप लोग पढ़ सकते हैं। सबसे पहला हो गया फंक्शनल फूड और दूसरा हो गया functional beverages and dietary supplement. ठीक, इसमें देखिए हमारा क्रिसाल हो गया, बेकरी कॉन्फ्रेंस हो गया, डायरी हो गए, स्नैक्स हो गए, फंक्शनल फैक्ट ऑयल हो गए, बेवरेज फूड हो गए। उसके बाद फंक्शनल बेवरेज में हमारा एनर्जी ड्रिंक हो गया, स्पोर्ट ड्रिंक हो गया, फोर्टिटाइड जूसर हो गया, डायरी एंड डायरी बेवरेज हो गए, टी कॉफ़ी हो गए, चाय हो गए, कॉफ़ी हो गए। उसके बाद डाइटरी सप्लीमेंट्स में क्या क्या आते हैं, विटामिन्स हो गए, मिनरल्स हो गए, बोटोनिकल हो गए, एंजाइम हो गए, फैटी एसिड हो गए, प्रोटीन प्रो प्रोबायोटिक्स हो गए, प्रीबायोटिक्स हो गए, ये सब हमारे आते हैं डाइटरी सप्लीमेंट में। ठीक, ये टोटल हैं जो कि मार्केट में अवेलेबल होते हैं। न्यूट्रास्यूटिकल प्रोडक्ट इतने टाइप के अवेलेबल होते हैं। ये बहुत सारे इसमें आप लोग सुना सुना भी लग रहा है जो कि आप लोग यूज भी किए हैं। ठीक, ये सब न्यूट्रास्यूटिकल प्रोडक्ट हैं। ठीक, अब हम लोग बात करने जा रहे हैं role of nutraceutical in various disease. कौन कौन से वेरियस डिजीज हैं इसके बारे में देखते हैं। देखिए N play of important role, new N means देखिए न्यूट्रास्यूटिकल को हम लोग यन से डिनोट करते हैं, ठीक। तो इसको शॉर्ट में आप लोग न्यूट्रास्यूटिकल को ऐसे लिख सकते हैं। ये आप लोग को शॉर्ट यहाँ पे लिख दिया हूँ, लेकिन एग्जामिनेशन में भी बस ऐसे ही नहीं बना देना है, पूरा लिखिएगा जिससे थोड़ा सा जगह भी कवर हो, ठीक। Nutraceutical play on the important role of therapeutic area such as arthritics, cancer हो गए, Diabetes हो गए, डाइजेशन हो गए, कोलेस्ट्रॉल हो गए, ब्लड प्रेशर हो गए, pain killer, depression and various other disorder, और बहुत सारे डिसऑर्डर्स हैं, ठीक। ये सब रोल हैं न्यूट्रास्यूटिकल वेरियस डिजीज के। तो डिजीज के बारे में क्लियर हो गया होगा आप लोग को, cancer, diabetes, digestion, cholesterol, blood pressure, pain killer, depression and various other disorder, इतना क्लियर हो गया होगा। तो चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट। देखिए इसमें एक पॉइंट लिख सकते हैं कि the following tables depend the rate of few plant and their constituent in the prevention and management of disease. देखिए ये इंपॉर्टेंट है, प्लांट कॉन्स्टिट्यूएंट हो गया और डिजीज हो गए, तो कौन कौन से प्लांट कॉन्स्टिट्यूएंट हैं दो तीन पॉइंट में करके लिख दिया हूँ, और कौन कौन से डिजीज होते हैं इन सभी के उसके बारे में आसान तरीके से लिख दिया हूँ। इसको आराम से एक बार पढ़ लेंगे, अगर लिख रहे हैं तो वीडियो को आराम से रोक के इसको लिख सकते हैं। लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट जो बात करने जा रहे हैं हम लोग, क्लासिफिकेशन ऑफ न्यूट्रास्यूटिकल, जो कि एग्जामिनेशन में पूछ लेता है, write the introduction and classification of nutraceutical in brief note. ये दस नंबर के क्वेश्चन बनते हैं, तो क्लासिफिकेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको थोड़ा अच्छी तरीके से आप लोग पढ़ लीजिए। क्लासिफिकेशन कौन-कौन से होते हैं, देखिए they can be classify according to their chemical nature and therapeutic properties as follow. कौन-कौन से होते हैं, मिनरल्स हो गए, एंटीऑक्सीडेंट हो गए, पी यू एफ ए एस हो गए, प्रोबायोटिक्स हो गए, प्रीबायोटिक्स हो गए, डाइटरी फाइबर हो गए, ठीक। इतना पता चल गया आप लोग को। अब चलिए थोड़ा सा देखते हैं। सबसे पहला inorganic mineral supplement. Mineral supplement के बारे में चलिए देखते हैं। सबसे पहला हमारा मिनरल है इनऑर्गेनिक मिनरल सप्लीमेंट, ठीक। तो चलिए देखते हैं बिना देर किए हुए। इनऑर्गेनिक मिनरल सप्लीमेंट के कौन-कौन से एग्जाम्पल होते हैं। सबसे पहला calcium, magnesium, manganese, boron, copper, zinc, phosphate, ये सब हमारे होते हैं इनऑर्गेनिक मिनरल सप्लीमेंट। एंटीऑक्सीडेंट क्या होते हैं, एंटीऑक्सीडेंट के बारे में बहुत पहले से आप लोग पढ़ते हुए आ रहे हैं, तो जो लोग पढ़े होंगे उनको पता होगा क्या होता है। They are present in the fruit. ये जो होते हैं फ्रूट में, वेजिटेबल में, फिश में, ये सब जगह पर ये क्या होते हैं, एंटीऑक्सीडेंट प्रेजेंट होते हैं। They are use to present to the reactive oxygen species and free saving radicals. Example vitamin E, vitamin C, vitamin A, beta carotene, ठीक। अब देखिए तीसरा हम लोग बात करने जा रहे हैं, तीसरा क्या है, पॉली अनसेचुरेटेड फैटी एसिड। हम लोगों ने अभी यहीं पर देखा है पी यू एफ ए एस, ठीक, लेकिन हम लोग समझ नहीं पाए हैं, आप लोग भूल भी गए होंगे क्या होता है इसका फुल फॉर्म। एग्जामिनेशन में कभी कभी फुल फॉर्म भी पूछ लेता है तो इंपॉर्टेंट है। तो पी यू एफ ए एस का फुल फॉर्म क्या है? पॉली अनसेचुरेटेड फैटी एसिड। तो ये क्या होते हैं? These are the fatty acid. ये ऐसे फैटी एसिड होते हैं विच कंटेन, जिसमें more than one double bond and एक से अधिक डबल बॉन्ड एंड इंक्लूड होते हैं इसेंशियल फैटी, फैटी एसिड। ठीक, इसका एग्जाम्पल क्या होता है? ओमेगा थ्री फैटी एसिड। उसके बाद safflower oil, corn oil, soybean oil, fish oil, ये सब इसके क्या होते हैं? एग्जाम्पल होते हैं पॉली अनसेचुरेटेड फैटी एसिड के। अब देखिए नेक्स्ट पॉइंट, प्रोबायोटिक्स। प्रोबायोटिक्स क्या होते हैं और प्रीबायोटिक्स क्या होते हैं, ये दो नंबर के क्वेश्चन बन जाते हैं। What is probiotics and prebiotics. तो प्रोबायोटिक्स क्या होते हैं? These are living micro organism. ये जो होते हैं लिविंग माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं और ये जो होते हैं they are non digestible substance होते हैं। ये डिफरेंस पूछ लेगा तो पहले पहले नंबर पे ये पॉइंट आप लोग उठा के दोनों का डिफरेंस एक पॉइंट लिख दीजिएगा। देखिए, which when taken with or without food improve intestinal microbial balance and functioning of large intestine. Example हो गया इसका bifidobacterium, lactobacilli, Saccharomyces cerevisiae etc. ठीक, और ये देखिए क्या होता है prebiotics, they are non digestible substance that provide beneficial effect. जो क्या करता है? प्रोवाइड करता है beneficial effect and protection to the prebiotics from gastric acid and digestive enzyme. They are also promote the growth of probiotics bacteria. ये जो होते हैं प्रोमोट करते हैं प्रोबायोटिक्स बैक्टीरिया को, ग्रोथ को ये क्या करते हैं? प्रमोट करते हैं। इसका एग्जाम्पल होता है ओलिगोफ्रक्टोज, ल्यूनोलिन, उसके बाद गैलेक्टो ओलिगोसैकेराइड, लैक्टोज। ये सब प्रीबायोटिक्स का क्या होता है? एग्जाम्पल होता है। अब देखिए डाइटरी फाइबर क्या होते हैं, ये देखिए क्लासिफिकेशन के बारे में ही टोटल बता रहा हूँ हम। अब देखिए लास्ट डाइटरी फाइबर क्या होते हैं, तो देखिए डाइटरी फाइबर क्या होता है, they are two types which water soluble fibre and water insoluble fibre, जो कि प्रेजेंट होते हैं फ्रूट में, वेजिटेबल में, ग्रेन्स में, ल्यूमियस में, and they are also use to correct constipation, boil, irregulatory haemorrhoid. ठीक, इसका यूज कहाँ कहाँ पे होता है, कैसे कैसे होता है, इतना पता चल गया। तो आज के लेक्चर में हम लोगों ने टोटल जो जनरल वैसे न्यूट्रास्यूटिकल के बारे में था ये टोटल पढ़ के कंप्लीट कर लिया। अब अगले लेक्चर में हम पढ़ेंगे herb H herb health food alpha. ठीक, इसमें अल्फा है, चिंकोरी है, जिंजर्स हैं, जिसके बारे में थोड़ा सा यहाँ पे आप लोगों को ट्रेलर दिखा दे रहा हूँ, जो कि अगले वाले लेक्चर में हम लोग बहुत ही आसान तरीके से इसके पढ़ेंगे, हर्ब एज हेल्थ फूड। ठीक, लेकिन अगर आज का लेक्चर आप लोगों को समझ में आया हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना और कमेंट बॉक्स में जरूर बताना आप लोग कि समझ में आया है कि नहीं। नहीं समझ में आया होगा तो एक बार जरूर बता देना, जिससे नेक्स्ट पार्ट स्टार्ट करने से पहले एक बार जल्दी जल्दी थोड़ा सा समझाते हुए रिवीजन करते हुए ख़त्म कर दूंगा, जिससे डाउट भी क्लियर हो जाए और अगला भी कंप्लीट हो जाए। ठीक, तो चलिए, thanks for watching video, like comment share and subscribe this channel.